Hello friends, GD education teach में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ जूलॉजी से संबंधित टॉप ट्वेंटी एमसीक्यूज़, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, किसी न किसी एग्जाम में पूछा गया था, तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। और आपको पता है कि क्वेश्चन रिपीट होते हैं, तो फ्रेंड्स इनमें से अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप मुझे कमेंट में बताते चलिए। और ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे और अंत में बताइए कि आपका स्कोर क्या रहा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देखते हैं कि प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है। तो प्रकाश संश्लेषण में कौन सी गैस सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है? इसका करेक्ट आंसर होगा option D, C O two, carbon dioxide. Friends, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं तो उन्हें हम जान लेते हैं। तो यह एक रंगहीन और गंधहीन गैस है और जल में यह घुल सकती है, घुलनशील है जल में, और ग्रीन हाउस गैस है। फ्रेंड्स, ग्रीन हाउस गैस है, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कौन-कौन सी ग्रीन हाउस गैसें हैं उनके नाम पूछ लिया जाता है अक्सर। तो सी ओ टू एक ग्रीन हाउस गैस भी है, यह आप याद रखिए। और यह पृथ्वी पर कितने परसेंट पाई जाती है? सी ओ टू पृथ्वी पर कितने परसेंट पाई जाती है? तो वह पाई जाती है zero point zero three percent, ये याद रखिए आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नींबू का कैंकर रोग किससे होता है? तो नींबू का कैंकर रोग निमेटोड्स के द्वारा होता है। फ्रेंड्स, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं तो उन्हें भी हम जान लेते हैं। तो इसका वैज्ञानिक नाम है सिट्रस लिमोन और इसमें विटामिन सी पाया जाता है। और फ्रेंड्स, यहाँ एंटीऑक्सीडेंट, पोटेशियम, साइट्रिक अम्ल और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल भी पाया जाता है नींबू में, तो यह आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन्स बने होते हैं, जीन्स किसके बने होते हैं? तो वह बने होते हैं आरएनए के। आरएनए का पूर्ण नाम क्या है? तो आरएनए को राइबोज न्यूक्लिक अम्ल कहा जाता है और यह थायमिन के जगह यूरेसिल पाया जाता है आरएनए में। थायमिन की जगह यूरेसिल पाया जाता है। याद रखिए फ्रेंड्स, पूछ लिया जाता है कि यूरेसिल, यूरेसिल आरएनए में या डीएनए में पाया जाता है, तो वह आरएनए में यूरेसिल पाया जाता है, थायमिन नहीं पाया जाता। और डीएनए में एडिनिन, ग्वानिन और थायमिन पाया जाता है और आरएनए में यूरेसिल पाया जाता है थायमिन की जगह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की थी? तो माइटोकॉन्ड्रिया की खोज की थी किसने की थी? तो फ्रेंड्स यह आल्टमैन ने की थी। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, माइटोकॉन्ड्रिया शब्द किसने दिया था? तो वह दिया था कार्ल बेंडा ने। किसने? कार्ल बेंडा।
कार्ल बेंडा ने माइटोकॉन्ड्रिया शब्द दिया था और इसकी खोज की थी आल्टमैन ने। और कोशिका का इसे पावर हाउस भी कहा जाता है। किसका? कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृदा अपरदन को रोका जा सकता है किसके द्वारा? तो फ्रेंड्स वन रोपण के द्वारा, वन रोपण के द्वारा रोका जा सकता है। वन लगाकर ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधा लगाना चाहिए जिससे कि मृदा अपरदन नहीं हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फिलोसफिक जूलॉजी के लेखक कौन है? फिलोसफिक जूलॉजी के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर होगा लैमार्क। लैमार्क ने फिलोसॉफी जूलॉजी लिखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाणु की खोज किसने की थी? तो जीवाणु की खोज की थी लीवेनहॉक ने। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स जीवाणु एक सूक्ष्म जीव है और एक कोशिकीय जीव है और ये गोलाकार, मुक्त चंद्राकार और छड़ रूप में भी पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो वह है देहरादून में। और फ्रेंड्स इसका एक क्षेत्रीय कार्यालय है जो कि मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? वह जबलपुर में स्थित है। और फ्रेंड्स इसकी स्थापना की गई थी देहरादून में, इसकी स्थापना की गई थी 1906 में। कब? 1906 में इसकी स्थापना की गई थी। और इसका पहले जो नाम था वह था इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, इसका पहले नाम था। और इसका शताब्दी वर्ष कब मनाया गया था? इसका शताब्दी वर्ष मनाया गया था 2006 को। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इनको याद रखिए आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया था? तो फ्रेंड्स यह समझाया था लैमार्क ने। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चप्पल की आकृति का जंतु कौन सा है? तो चप्पल की आकृति का जो जंतु है वह है पैरामीशियम। ऑप्शन बी करेक्ट है। और फ्रेंड्स यह एक कोशिकीय प्रोटोजोआ है, प्रोटोजोआ संघ का प्राणी है यह, और यह गति करता है सीलिया के द्वारा। और यह कहाँ पाया जाता है? तो यह मीठे जल में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबा का प्रचलन अंग कौन सा है? तो फ्रेंड्स अमीबा का प्रचलन अंग है कूटपाद। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। यह जीवित प्राणी की तरह भोजन ग्रहण करता है फ्रेंड्स।
और यह प्रजनन के पहले इसका जो आकार है वह गोल हो जाता है। तो ये पॉइंट्स भी याद रखिए आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियाँ होती है? तो मनुष्य की जो खोपड़ी होती है उसमें टोटल आठ हड्डी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है? तो फ्रेंड्स यह है रेनिन। यह दूध में उपस्थित प्रोटीन को पचाने में मदद करता है। और फ्रेंड्स कैल्शियम पाया जाता है दूध में, ये तो आपको पता है। और दूध में कौन कौन सी विटामिन पाया जाता है? तो फ्रेंड्स वह है बी टू, ए, डी, ई और के। यह सब विटामिन दूध में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो फ्रेंड्स लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो वह है टायलिन। और फ्रेंड्स यह स्टार्च को शर्करा के रूप में तोड़ता है, जिससे भोजन का पाचन मुंह से ही शुरू हो जाता है। तो यह भी याद रखिए आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर के किस भाग में सबसे छोटी हड्डी होती है? तो मानव शरीर के किस भाग में सबसे छोटी हड्डी पाई जाती है? तो फ्रेंड्स वह है कान में। और कौन सी हड्डी है आप मुझे कमेंट में बताइए। शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो वह आप मुझे कमेंट में बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया परजीवी तथा अमीबा को किस श्रेणी में रखा गया है? तो वह रखा गया है प्रोटोजोआ श्रेणी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेसमेकर का संबंध किससे है? तो वह है हृदय से। हृदय से है पेसमेकर का संबंध। फ्रेंड्स यह एक छोटा सा उपकरण होता है और यह हृदय गति को नियंत्रित करने के लिए इसे लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिलाओं में गर्भाशय कितना होता है? तो महिलाओं में कितना गर्भाशय होता है? तो फ्रेंड्स वह है एक ही गर्भाशय पाया जाता है महिलाओं में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक प्रोटीन किसमें पाया जाता है? तो वह है सोयाबीन। और फ्रेंड्स सोयाबीन के उत्पादन में सबसे पहला स्थान है मध्य प्रदेश का। सोया स्टेट राज्य भी कहा जाता है इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित की कमी से एनीमिया रोग होता है। तो किसकी कमी से होता है? तो वह है लोहा की कमी से। आरबीसी में खून की जब कमी हो जाती है तो एनीमिया हो जाता है। और यह इसका लक्षण है थकान, सांस लेने में तकलीफ होती है और शरीर का रंग पीला होने लगता है। फ्रेंड्स आज के क्वेश्चन यही समाप्त होते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए धन्यवाद।